Hello everyone, welcome to our channel just crack it. So video पे मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा MNS military nursing services 2021 की नोटिफिकेशन कब आने वाली है और उसी की एप्लीकेशन फॉर्म के ऊपर, EXAM DATE, सिलेबस और एलिजिबिलिटी के ऊपर मैं डिस्कस करूंगा। सो वीडियो के वीडियो के अंत तक बने रहें और काफ़ी ये इंपॉर्टेंट होने वाली वीडियो है। चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर करें और दोस्तों के साथ वीडियो जरूर शेयर करना। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि ये जो MNS का एग्ज़ाम है, ये इसके लिए आपकी जो क्वालिफ़िकेशन चाहिए वो प्लस टू और आपका वुमेन ओनली, लड़कियां ही इसको फिल कर सकती हैं और इसके थ्रू आपको नर्सिंग करवाई जाएगी आर्म फोर्सेस में। और एग्ज़ाम में ये 120, सॉरी एग्ज़ाम में आपसे 150, 150 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। टाइम होगा 90 मिनट्स। सारे के सारे क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे और सब्जेक्ट्स क्या होंगे, अगर सिलेबस की बात करें तो सिलेबस में जनरल इंग्लिश आएगा, बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री और जनरल इंटेलिजेंस आएगी। और आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छी बात यह है कि एग्ज़ाम में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, तो आप लोग हर क्वेश्चन पर टिक कर सकते हैं। लेकिन फिर भी आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करें क्योंकि आर्म फोर्सेस में ये आप लोगों का टेस्ट कंडक्ट होगा, तो उसके लिए फिर आप लोग अगर अच्छे से स्कोर करते हैं तो then जो भी एग्ज़ाम को क्लियर करेगा, कट ऑफ को पास करेगा, उसको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। और इंटरव्यू क्लियर होने के बाद एक मेडिकल भी होगा आपका, जिसको फिटनेस टेस्ट भी बोला जाता है या मेडिकल बोला जाता है। और ये सारे तीन स्टेप्स आप लोग, सबसे पहले आपका जो सब्जेक्टिव टेस्ट है, जो सब्जेक्ट्स का रिलेटेड टेस्ट होगा, जो ऑब्जेक्टिव ही होगा, क्वेश्चंस टिक मार्क के लिए ही आएगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, वो क्लियर करेंगे, फिर इंटरव्यू क्लियर किया जाएगा और फिर उसके बाद अगर आप मेडिकल क्लियर करते हैं तो आप लोगों को बीएससी नर्सिंग करवाई जाएगी। अब बात करता हूँ मैं कि नोटिफिकेशन 2021 कब है। देखिए, ऐसे तो हर साल इसकी नोटिफिकेशन नवंबर एंड तक आ जाती है, लेकिन इस बार कोविड की वजह से चीज़ें लेट चल रही हैं, तो चांसेस हैं कि दिसंबर में ये नोटिफिकेशन out हो जाएगी। एप्लीकेशन फॉर्म फिल होना दिसंबर में ज़रूर या out हो जाएंगे, हो सकता है फर्स्ट वीक से ही ये आ जाए तो, लेकिन आप लोग ये मान के चलें कि दिसंबर में नोटिफिकेशन 101% out होने वाली है। और जैसे ही ये नोटिफिकेशन out होगी तो उसके बाद आप लोगों का जो एडमिट कार्ड है वो भी नोटिफिकेशन out होने के बाद जो लास्ट डेट होगी उसके एक या दो मंथ, एक या दो वीक के बाद आपको एप्लीकेशन सॉरी एडमिट कार्ड जो है वो मिल सकते हैं। एग्ज़ाम के चांसेस हैं कि एग्ज़ाम मार्च के बिल्कुल एंड में या अप्रैल के स्टार्टिंग में हो, तो हो सकता है कि एडमिट कार्ड आप लोगों के मार्च में ही मिले, लेकिन जो एग्ज़ाम की एप्लीकेशन डेट है वो दिसंबर में ज़रूर out होने वाली है और एग्ज़ाम आपका मार्च एंड या अप्रैल में होगा। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, एडमिट कार्ड आप लोगों को एग्ज़ाम से थ्री या फोर वीक्स पहले मिल जाएंगे। ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग अपनी तैयारी के ऊपर फोकस करें, आप लोग इसके ऊपर समय बेस ना करें कि एग्ज़ाम कब होगा। मैं आप लोगों से फिर से रिपीट कर रहा हूँ कि एग्ज़ाम के लिए काफ़ी कम समय बचा हुआ है और सिलेबस आप लोग देखें तो काफ़ी ज़्यादा है, इसलिए अपना पूरा फोकस सिर्फ और सिर्फ एग्ज़ाम के ऊपर ही डालें, अपनी तैयारी को अच्छे से करें और जैसे ही नोटिफिकेशन out होगी आप लोगों को मैं इसी चैनल पर इसकी अपडेट दे दूंगा। वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Wishing you all good luck, thank you.